क्या हिमाचल कांग्रेस में सब ठीक चल रहा है? क्या कांग्रेस भाजपा से सत्ता छीन पाएगी? क्या कांग्रेस की गुटबाजी पार्टी पर फिर भारी पड़ने जा रही है? क्या इन्हीं कारणों से कांग्रेस भाजपा के खिलाफ आरोप पत्र जारी नहीं कर पाई है? ऐसे कई सवाल हैं जो इन दिनों राजनीतिक विश्लेषकों के चिंतन मनन का मुद्दा बने हुए हैं, क्योंकि पिछले दिनों कांग्रेस के अंदर जो कुछ घटा है उसी से ये सवाल स्वाभाविक रूप से सामने आए हैं। कांग्रेस के दो विधायक, कार्यकारी अध्यक्ष पवन काजल और नालागढ़ के विधायक लखविंदर राणा पार्टी छोड़कर भाजपा में शामिल हो गए हैं। ऐसा उस समय हुआ जब कांग्रेस ने चार नगर निगमों में से दो में जीत हासिल की। इसके बाद चारों उपचुनाव में जयराम सरकार और भाजपा को हराया। ऐसी पृष्ठभूमि के बाद विधायक पार्टी छोड़कर चले जाएं और प्रदेश के नेतृत्व को इसकी पूर्व जानकारी तक ना हो पाए तो निश्चित रूप से विश्लेषकों के लिए ये विश्लेषण का विषय बन जाता है। यही नहीं, विधायकों के जाने के साथ ही सात ब्लॉक कांग्रेस कमेटियों को भंग किए जाने की खबर आ जाती है और पार्टी की अध्यक्षा को इसकी जानकारी तक नहीं होती है। इससे ये सामने आया कि पार्टी अध्यक्ष से हटकर भी कोई ऐसा है जो ऐसे फैसले ले रहा है। इस फैसले लेने वाली ताकत को ये तक एहसास नहीं हुआ कि चुनावों की पूर्व संध्या पर लिए गए ऐसे फैसले पार्टी की एकजुटता को लेकर क्या संदेश देंगे। इसी पृष्ठभूमि में जब पार्टी के राष्ट्रीय स्तर के नेता आनंद शर्मा ने प्रदेश की संचालन समिति के अध्यक्ष पद से त्याग पत्र दिया और ये कहा कि वे आत्मसम्मान से समझौता नहीं कर सकते, तब स्थिति और भी हास्यास्पद हो गई, क्योंकि आनंद शर्मा तो स्वयं पार्टी की उस कमेटी के अध्यक्ष थे जिसने सब कुछ संचालित करना था। संचालन कमेटी के अध्यक्ष का कद तो कायदे से सबसे ऊंचा होता है, फिर जब संचालन कमेटी का अध्यक्ष अपने आत्मसम्मान को ठेस पहुंचाने की शिकायत करे तो और भी स्पष्ट हो जाता है कि कोई अदृश्य हाथ प्रदेश कांग्रेस के हाथ को भी पकड़ने की ताकत रखता है। ऐसे में ये सवाल उठना और स्वाभाविक हो जाता है कि ये पता लगाया जाए कि ये अदृश्य हाथ किसका है और इसका संचालन कौन कर रहा है। स्वर्गीय वीरभद्र सिंह के बाद नेतृत्व के नाम पर पार्टी एक शून्य जैसी स्थिति से गुजर रही है। ये एक कड़वा सच कांग्रेस का है। इस समय श्रेष्ठता के नाम पर सबसे पहला नाम ठाकुर कौल सिंह का आता है, जो 1977 में जनता पार्टी से जीत कर आए थे और 1980 में जनता पार्टी के प्रदेश में कांग्रेस में विलय होने पर कांग्रेस में शामिल हुए और आज तक कांग्रेस में हैं। आनंद शर्मा ने तो पहला चुनाव 1982 में लड़ा और उन्नीस में जब राज्यसभा का रुख किया तो फिर कभी प्रदेश में वापसी का प्रयास तक नहीं किया। उनके केंद्र में वरिष्ठ मंत्री होने का प्रदेश को सिर्फ पासपोर्ट कार्यालय के रूप में जो लाभ मिला है, उससे हटकर और कुछ बड़ा योगदान प्रदेश में उनका नहीं है, बल्कि अपनी सांसद निधि से अंबानी के मुंबई स्थित कैंसर अस्पताल को करोड़ों रुपए देना उनके नाम अवश्य लगता है। कौल सिंह ठाकुर और आनंद शर्मा के बाद आज प्रदेश कांग्रेस के सभी नेता लगभग एक ही वरीयता के हैं। इस परिदृश्य में जहां कांग्रेस को सरकार और सबसे अमीर पार्टी भाजपा का मुकाबला करना है, वहां संगठन की एकजुटता का संदेश व्यवहारिक रूप से देना बहुत आवश्यक हो जाता है। इस समय सरकार लगभग प्रतिदिन अपनी योजनाओं के लाभार्थियों के सम्मेलन करने में लगी हुई है। इन सम्मेलनों को सफल बनाने के लिए पूरा तंत्र निर्देशित है। अधिकांश बड़े नेता अपने अपने चुनाव क्षेत्रों तक ही सीमित होकर रह गए हैं। जितने बड़े आकार की प्रदेश कार्यकारिणी गठित है, आज यदि सारे पदाधिकारी टिकटार्थी बन जाते हैं तो उन्हीं में सहमति बना पाना काफी कठिन हो जाएगा। अभी ही पार्टी ने जितने चुनावी वादे कर रखे हैं, उनके लिए वित्तीय संसाधन कहां से आएंगे? क्या जनता पर करों का बोझ लादा जाएगा या प्रदेश का कर्ज बढ़ेगा? इस सवाल का जवाब आने वाले दिनों में देना ही पड़ेगा, क्योंकि इसका जवाब दिए बिना सरकार पर कर्ज बढ़ाने का आरोप लगाना आसान नहीं होगा। इस समय कांग्रेस की आक्रामकता लगभग शून्य हो गई है। यदि इस समय स्थिति में सुधार ना हुआ तो स्थितियां भविष्य में आसान नहीं होगी, ये तय है।